हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल सम्मी खान फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूर पे अप्लिकेशन के बारे में जैसे कि आपको पता होगा यूर पे से इंटरनेशनल मनी ट्रांसफर करने पे ट्रांसफर फी बिल्कुल फिरी था लेकिन अब इसा नहीं है यूर पे ने अब इंटरनेशनल मनी ट्रांसफर करने पे ट्रांसफर फी लेने लगा है तो इस वीडियो में हम लाइप प्रूफ के साथ देखेंगे कि यूर पे ट्रांसफर फी कितना लग रहा है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आ आपको share करूँगा आपको notification मिलता रहेगा तो चलिए यूरपे application को open कर लेते हैं यहाँ पर अपना passcode इंटर करेंगे इंटर कर लेने के बाद यूरपे application open हो जाएगा यहाँ पर हम transfer के option के उपर click करेंगे आप यहाँ पर international transfer के उपर click करेंगे तो यहाँ पर हम अपने beneficiary को select करेंगे इसके बाद again transfer के उपर click करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर amount इंटर करना है जितना भी amount आप transfer करना चाहते हैं तो चलिए हम यहाँ पर 40 सौधी रियाल इंटर करते हैं इसके बाद next के उपर click करेंगे next के उपर click करने के बाद आपको यहाँ पर purpose of transfer पर select करेंगे इस पर salary select करेंगे इसके बाद region of transfer को select करेंगे family friends support इसके बाद आपको यहाँ पर term and condition को tick करेंगे tick करने के बाद next के उपर click कर देंगे तो देखते हैं कि अब transfer fee बिल्कुल 0 है या अभी charge लग रहा है तो चलिए यहाँ पर open हो रहा है तो जैसे कि अब आप यहाँ पर देख सकते हैं total मैं 40 सौधी रियाल transfer कर रहा हूँ तो यहाँ पर transfer fee है 7 रियाल पलस 1 रियाल का वैट है तो total यहाँ पर international money transfer करने के लिए आपको 8 सौधी रियाल का transfer चार्ज देना होगा जैसे कि total आप यहाँ पर देख सकते हैं 48 रियाल लग रहा है 40 सौधी रियाल मैं transfer कर रहा हूँ तो 7 इसका fee है पलस 1 रियाल इसका वैट है टोटल 8 रियाल हो रहा है इसका international money transfer तो अब यहाँ पर यूर पर applications अगर हम money transfer कर रहा है तो आपको 8 रियाल का आपको transfer fee देना होगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं